नमस्कार किसान भाइयों, आपका स्वागत है Global Max Farming के ऊपर। आज की वीडियो है जी, जब पिग फार्म पे मादा बच्चों को जन्म देती है तो उस टाइम वो अग्रेशन के अंदर होती है तो उसको कैसे रोका जाए। वीडियो शुरू होने से पहले आप हमारी वीडियो को लाइक करें व चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि ऐसी वीडियो समय समय पर आप तक लाते रहें। किसान भाइयों, जैसा कि वीडियो के अंदर जो आपको इंजेक्शन दिख रहा है, इसका नाम है जी सीकल। अब अपने बात करते हैं, यह जो इंजेक्शन है, यह पिग फार्म पे किस तरह यूज़ आता है। पिग फार्म के ऊपर अमूमन जब फीमेल डिलीवर होती है तो कई फीमेलें ऐसी होती है जो बहुत ज़्यादा अग्रेसिव होती हैं और बच्चों को वो काट देती हैं। डिलीवरी के टाइम लेबर पेन से दुखी होके बच्चों को मुँह में लेके दबा के मार देती हैं। और यदि बच्चे मुँह में लेके दबा के नहीं मारती तो उसके बाद वो क्या अपने निपलों को ढक के बैठ जाती है, बच्चों को दूध नहीं पिलाती और बच्चे भूख से मर जाते हैं। इस कंडीशन से बचने के लिए अपने जो इंजेक्शन है सीकल का यूज़ कर सकते हैं। सीकल इंजेक्शन जो है जी, यह इंजेक्शन अमूमन जानवर को बेहोशी की हालत में ले जाता है, जिससे कि वो अग्रेशन छोड़ के रिलैक्स हो जाता है और कुछ तम, आ, समय के लिए वो अचेत जानवर जब वो सही कंडीशन में आता है तो उसका अग्रेशन काफ़ी हद तक कम हो चुका होता है। किसान भाइयों, जैसा कि ये देखा गया है, जो सीकल इंजेक्शन है, इसकी डोज जो ये सीकल की पैकिंग है उसके अंदर ही आपको पता है, अस्सी के जी अस्सी एम जी इंजेक्शन लगता है, जो बनता है चार एम एल सौ के जी बॉडी वेट पे। ये चार से छः एम एल लगता है सौ के जी बॉडी वेट पे और जानवर अचनचेत या अचेत हो जाता है जी, उससे बेहोशी के अंदर चला जाता है। और दूसरा यूज़ इसका है, जब अपने बड़े जानवर का कास्ट्रेशन करते हैं, उसको खस्सी करते हैं, जो अस्सी नब्बे के जी का जानवर है तो उसको पकड़ना व खस्सी करना बहुत मुश्किल भरा काम होता है। तो उस समय अपने उस जानवर के ऊपर सीकल का यूज़ करते हैं, जिससे कि वो जानवर ज़्यादा हिले डोले ना और कास्ट्रेशन का काम आसानी से पूरा हो जाए। किसान भाइयों, अपने भी फार्म पे एक फीमेल थी जो बच्चों को दूध नहीं पिला रही थी, तो हमने भी उसके छः एम एल ये लगाया, परंतु छः एम एल उस कंडीशन में हमारे फार्म पे तो काम नहीं करा था, तो हमने इसकी डोज तेरह एम एल की, तो फिर जाके फीमेल बेहोशी की हालत में गई थी। तो ये डिपेंड करता है कि जानवर आपका कितना अग्रेशन शो कर रहा है, तो उस हिसाब से इसकी डोज बढ़ती घटती रहती है। और सबसे महत्वपूर्ण बात इस इंजेक्शन की ये है कि यह जो इंजेक्शन है, जो इसके ऊपर वार्निंग के ऊपर भी लिखा हुआ है कि यह नवजात बच्चों को नहीं लगता। और नवजात बच्चों को यदि ये इंजेक्शन लगाएँगे तो दिक्कत देगा। ये फीमेल थी जो हमने सिकल यूज़ किया, उसके बाद ये बिल्कुल रिलैक्स हो गई और अच्छी तरह इसने बच्चों को दूध पिलाया। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। ऐसी वीडियो हम समय समय पर आप, आपके लिए लाते रहेंगे।